नमस्कार, युनिवर्सल निउस में आपका स्वागत है हर नौल मोड के पास हुई 50,000 रुपे की लूट का पुलिस ने खुलासा किया है एक शिक्षप को गिर्फतार किया गया है और उसे जेल भेज दिया गया है पुलिस का कहना है कि इस घटना में तीन लोग शामिल थे एसपी देहात अरुन कुमार शुकला ने बताया कि वादी के दौरा इन्हें पहचाना गया है इसी के आधार पर गिर्फतारी की गई है सुरीर के अंदर एक लूट 11 एपरिल को सुरेश चंदर शर्मा के पुत्र योगेश शर्मा अपने अपनी रिष्टदारी से 50,000 रुपे लेकर आ रहे थे सुभा तीन यूगों ने मोटर साइकल से जाकर उनसे 50,000 रुपे छीन लिए मोबाइल और कुछ पैसा इस दोरान बच गया था उसी गटना में हेमंद चोहान पकड़ा गया है 7,000 रुपे की बरामती हुई है एक तमंचा और दो कार्तूज भी बरामत हुए है दो साथी भागने में सफल रहे उनकी भी शीगर गिर्फतारी कर ली जाएगी इनका कोई खास क्रिमिलल इतिहास नहीं रहा है इसलिए जो अपराथिक गटनाएं इससे पहले इनोंने की थी उनका व्यावारिक रूप से समझोता कर लिया गया था इससे पहले भी लूट और चोरी के मामले इनके दुआरा किये जाने की जानकारी मिली है लेकिन इनका कोई अपराथिक रिकॉर्ड नहीं है